नवरात्रि के लिए एक बहुत ही बढ़िया सी स्नैक्स बना के तैयार करेंगे। ये है केले का चिप्स। आप इसको देख सकते हो, बस तीन केले में ये बना के मैंने तैयार किया है। और इसकी साउंड को आप सुन सकते हो कितनी क्रिस्पी बनी हुई है और खाने के लिए चटपटा और टेस्टी है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने तीन कच्चा केला ले लिया है। यही तीनों में से ही यह चिप्स बना के तैयार करेंगे। केले को पहले हम काट लेंगे, पीछे की साइड काटना है। आपको अगर ज़्यादा बनाना हो तो आप ज़्यादा केला ले सकते हो। मुझे थोड़ा सा बनाना था एक कटोरी के बराबर, इसलिए मैंने तीन केला यहाँ लिया है। केले की छिलकों को अभी निकाल देंगे। इस तरीके से चीज़ स्लाइसर से, आप चाहे तो चाकू से भी निकाल सकते हो। चीज़ स्लाइसर से निकालने से जल्दी और आसान हो जाता है छिलकों को निकालना। और तीन जो केला हमने लिया है, सबको इसी तरीके से पहले छिलका निकाल के तैयार कर लेंगे। उसके बाद एक बार उसको धो लेंगे। दूसरे साइड भी मैंने कट कर लिया है केला का। एक केला तैयार हो गया है चिप्स बनाने के लिए। ये वाला स्लाइसर का यूज़ करेंगे banana chips को बनाने के लिए। छोटा वाला भी आता है जो स्लाइसर, उसमें भी आप बना के तैयार कर सकते हो। तीन जो केले का हमने छिलका निकाल के रखा है, उसको एक एक करके इसमें हम स्लाइस कर लेंगे, बस इसी तरीके से। अगर हम हाथ में चाकू से कट करते हैं तो भी होता है, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है। आप देख सकते हो कैसे पतला पतला हुआ है और अच्छे से ये बन के तैयार हुआ है। तो तीनों जो केले को इस तरीके से हम पहले स्लाइस कर लेंगे। कोई कोई इसको स्लाइस करने के बाद हल्दी के पानी में डालते हैं, नमक डाल के कलर चेंज ना होगा उसके लिए। हम थोड़ा आसान तरीके से इसको बना के तैयार करेंगे तो हल्दी के पानी में डालने की ज़रूरत नहीं है। पहले से मैंने ये जो तीन केला को धो के रखा था, इसका छिलका निकालने के बाद फिर इस तरीके से सारे केले को हम स्लाइस कर लेंगे और डायरेक्ट हम लेके ऑयल में डालेंगे। तेल को गर्म होने के लिए मैंने गैस पे चढ़ा दी थी, अभी ये अच्छे से गर्म हो चुका है। चिप्स को तलने के लिए तेल जो है अच्छे से गर्म होना चाहिए। थोड़ा सा चेक करेंगे और थोड़ा सा गर्म होने दीजिए, फिर हम डालेंगे। आप देख सकते हो बहुत गर्म नहीं हुआ था, अभी तेल गर्म हो चुका है। तो इसी में हम थोड़ा थोड़ा करके जितना भी हमने कट करके केला को रखे सबको डाल देंगे। तेल अगर गर्म नहीं होगा फिर केले के अंदर तेल चला जाएगा और अच्छे से ये बनने के बाद अच्छा नहीं दिखेगा। तो हाई फ्लेम में तेल को गर्म करके चिप्स को डालिए। थोड़ी देर बाद फ्लेम को स्लो मीडियम करिएगा, फिर अच्छे से ये तल के तैयार होगा।
अगर पूरा भी आपने हाई करके रख दिए ना तो क्या होगा, इसके अंदर कच्चा रह जाएगा, सॉफ्ट रह जाएगा। थोड़ी देर बाद तेल से जब आप निकालोगे केले को, फिर थोड़ी देर नमक डाल के रख लोगे ना, ये सॉफ्ट बन जाएगा। कुछ टाइम हाई फ्लेम में तलने के बाद फ्लेम को स्लो मीडियम करके इसको तलना है। थोड़ा सा टाइम दे के तलना है, जब तक इसका कलर चेंज होके ये क्रिस्प नहीं बन जाता है तब तक तलते रहना है। चिप्स को तलते हुए अभी चार पाँच मिनट के ऊपर हो चुका है स्लो मीडियम फ्लेम में और आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तेल से निकाल के इसको हम ले लेंगे एक थाली में, टिश्यू पेपर डाल देंगे, उसके ऊपर थोड़ा टाइम के लिए चिप्स को रख लेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर सोक करके ले ले और ये जो चिप्स है अच्छे से बन के तैयार हो जाए। एक बाउल में हम थोड़ा सा सेंधा नमक ले लेंगे, एक टीस्पून मैंने ले ली है। इसमें डालेंगे आधा टीस्पून मिर्ची पाउडर और कुछ इसमें नहीं डालना है। उपवास के लिए अगर आप बनाते हो तो ये दो चीज़ काफ़ी है। हाँ, जीरा पाउडर थोड़ा सा डाल सकते हो, भुना हुआ जीरा पाउडर। नहीं तो अगर उपवास के लिए आप बना नहीं रहे हो तो सादा नमक भी इसमें यूज किया जा सकता है। अभी हम इसमें तले हुए चिप्स को डाल देंगे और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसी तरीके से। मिलाते हुए इस तरीके से मिक्स करना है। आप देख सकते हो एक एक करके कितना अच्छा ये बन के तैयार हुआ है। और इसमें से जो आवाज़ आ रहा है आपको तो पता चल रहा होगा कि ये कितना क्रिस्प बन के तैयार हुआ है। कोई भी एयरटाइट कंटेनर में आप इसको भर के रख लीजिए और उपवास के दिन में इसको खाइए। और टेस्ट में भी ये अच्छा है क्योंकि इसमें सेंधा नमक और हमने मिर्ची पाउडर डाल के रखा है और कलर तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे नई नई Hindi recipes के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। फिर मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।